कोरोना मरीजों के स्वस्थ होने के साथ ही उनके दोबारा पॉजिटिव होने के भी मामले लगातार सामने आ रहे हैं। कई देशों में मरीजों की रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद दोबारा पॉजिटिव आने के मामले में बढ़त भी हुई है। वहीं इस पर कई रिसर्च भी की गई है। वहीं इन रिसर्च में जानकारों का कहना है कि रिकवर होने के बाद हफ्तों बाद आई मरीज की रिपोर्ट पॉजिटिव आने से कोई खतरा नहीं है। दरअसल साउथ कोरिया के Centre of Disease Control and Prevention के वैज्ञानिकों ने अपनी रिसर्च में बताया कि इलाज के बाद ठीक हुए कोरोना के मरीजों की रिपोर्ट पॉजिटिव आती है। इस कारण उनके शरीर में मौजूद corona virus के मृत कण हो सकते हैं, लेकिन इससे संक्रमण का कोई खतरा नहीं होगा। इस रिसर्च के लिए दो सौ पचासी मरीजों का सैंपल लिया गया था। इन सैंपल की जांच के दौरान वायरस में किसी तरह का विकास नहीं दिखा, जिससे ये साबित हुआ कि इससे संक्रमण नहीं फैल सकता। बता दें कि सबसे ज़्यादा मामले अब तक साउथ कोरिया में ही देखने को मिले। यहाँ कई मरीज ऐसे थे जो कोरोना से पूरी तरह स्वस्थ होने के बाद दोबारा Corona Positive पाए गए। वैज्ञानिकों के अनुसार वायरस शरीर में corona virus जिंदा है या नहीं, इसका पता लगाने के लिए कई कस्टडी की गई है, जिसमें स्वस्थ हो चुके मरीजों को अगर तीन दिन तक कोई लक्षण नहीं दिखते तो उसके गले के सैंपल लेकर वायरस को कल्चर किया जाता है। अगर कल्चर करने पर ये वायरस अपने जैसे और वायरस पैदा करता है तो इसका मतलब है कि वो जिंदा है, लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो शरीर में मौजूद वायरस मरा हुआ होता है और मरे हुए जीवाणु से शरीर को कोई खतरा नहीं रहता। हालांकि भारत में ऐसे कई मामले देखे जा रहे हैं जिसमें मरीज के स्वस्थ होने के बाद भी वो Corona Positive पाया जा रहा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.